Hello everyone, welcome back to my channel it's story time. और आज मैं जो मूवी explain करने वाली हूँ उसका नाम है the tomorrow war, जो कि बहुत ही अच्छी एक्शन एडवेंचरस साइंटिफिक मूवी है। तो without wasting your time let's begin the explanation. Movie की शुरुआत में हमें फ्यूचर 2050 दिखाया जाता है, जहां पर आसमान से बहुत सारे लोग नीचे गिर रहे होते हैं और वहां के आसपास के एरियाज पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। तभी हम इस मूवी के मेन कैरेक्टर डैन फॉरेस्टर को देखते हैं, जो कि आसमान से गिरकर डायरेक्ट एक स्विमिंग पूल में चला जाता है। और जब वो स्विमिंग पूल से बाहर आता है तो उसके हाथ में एक गन होती है, जिसे देखकर ये लग रहा होता है कि जैसे ये लोग कोई वॉर लड़ने आए हो, और बाहर का सीन भी कुछ ऐसा ही होता है। फिर इसके बाद सीन डायरेक्ट से प्रेजेंट यानी कि 2021 में शिफ्ट होती है, जिसमें हम डैन को देखते हैं जो कि काफी सारा सामान लेकर अपने घर आ रहा होता है, क्योंकि उसके घर में क्रिसमस पार्टी चल रही होती है। तभी वो अपनी बेटी फ्यूरी फॉरेस्टर को बुलाता है और उसे सारा सामान फ्रिज में रखने को कहता है। इसके बाद उसकी वाइफ आती है और कहती है फ्यूरी के लिए उसके दादाजी ने क्रिसमस कार्ड भेजा है, जिसपे डैन कहता है कि जब से उसने तुम्हारे हस्बैंड को छोड़ा है तब से उन्होंने अपने ग्रैंड डॉटर से भी मिलने का हक खो दिया है। ये कहकर वो वहाँ से एक इंटरव्यू देने के लिए घर से निकल जाता है। तभी डैन के पास एक कॉल आती है जो कि उस ऑफिस से थी जिसमें डैन इंटरव्यू देने जा रहा था, और वो लोग कहते हैं कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, जिसपे डैन कहता है कि मैं पहले आर्मी में था और मैं इराक वाला वॉर भी लड़ चुका हूँ, लेकिन अब मैं एक छोटे से स्कूल में बच्चों को पढ़ा रहा हूँ। तभी वो लोग उसका इंटरव्यू लेने से मना कर देते हैं और कहते हैं कि हमें क्वालिफिकेशन वाले डिग्री वाले लोग चाहिए, इसलिए मैं आपको जॉब नहीं दे सकता हूँ। ये कहकर वो लोग फोन काट देते हैं। जिसके बाद डैन बहुत सैड हो जाता है और अपनी सारी फाइल्स को फेंक देता है और सीधा घर जाकर अपनी बेटी के साथ बैठ जाता है। जिसके बाद उसकी वाइफ आती है और कहती है क्या हुआ, आज तुम बहुत सैड लग रहे हो, जिसपे डैन उसे सारी बात बता देता है। फिर वो लोग टीवी पर फुटबॉल मैच देखने लगते हैं और तभी इस मूवी में आती है एक ट्विस्ट। सडनली टीवी फ्लक्चुएट करने लगती है और लाइट चल रही फुटबॉल मैच में स्टेडियम की सारी लाइट चली जाती है और स्टेडियम के सेंटर में एक लाइट जैसी पावर आती है और उसमें से बहुत सारे सोल्जर्स निकल कर आते हैं, जिसमें से एक लड़की भी होती है और वो कहती है कि हम लोग फ्यूचर से आए हैं, आज से 30 साल आगे यानी कि 2050 में फ्यूचर में हमारी जंग चल रही है और हमारा दुश्मन कोई इंसान नहीं है और हम जंग हार रहे हैं। फ्यूचर के अगले 12 महीनों में धरती पर से इंसानों का नामो निशान मिट जाएगा। अगर आपने हमारी मदद नहीं की तो इंसानों का वजूद खत्म हो जाएगा। हमें आपकी जरूरत है। अगर आपको इंसानों को बचाना है तो हमारे साथ इस जंग में शामिल होना होगा और आप ही हमारी आखिरी उम्मीद है। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अब इस बात को वहाँ की गवर्नमेंट सीरियस लेती है और उनके साथ अपने बहुत सारे सोल्जर्स को भेज देते हैं, क्योंकि रियल में फ्यूचर में कोई जंग चल रही थी और उसे लड़ना बहुत ही ज्यादा जरूरी था, क्योंकि इस जंग को खत्म नहीं किया गया तो फ्यूचर में कोई भी इंसान नहीं बच पाएगा। और ऐसे ही एक साल से ज्यादा वक्त गुजर जाता है। लोग जंग लड़ने जाते रहते थे और जाते ही मारे जाते थे, बट बहुत कम लोग ही वापस आ पाते थे, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग दुखी थे क्योंकि उसके अपने मारे जा रहे थे।
जिसके बाद लोग ये सोचने लगते थे कि वहाँ जाए भी या नहीं। फिर हम डैन को देखते हैं जो कि एक क्लासरूम में बच्चों को पढ़ा रहा होता है, लेकिन वहाँ के बच्चे तो पढ़ने में इंटरेस्ट ही नहीं ले रहे थे क्योंकि वह सब लोग जंग को लेकर टेंशन में थे। तभी डैन के मोबाइल पर एक नोटिफिकेशन आती है कि कोई उसे रिसर्च सेंटर में आने को कहता है कि हमें आपकी जरूरत है, आप फौरन यहाँ पर आ जाए। क्लासरूम से निकलने के बाद डैन सीधा रिसर्च सेंटर जाता है जहाँ पर कुछ लोग अपनी फैमिली मेंबर को लेने के लिए प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं। फिर डैन अंदर चला जाता है। डैन की अंदर जाने के बाद उसकी पूरी फैमिली की इंफॉर्मेशन के साथ साथ उसके कुछ पर्सनल बातें भी पूछे जाते हैं, जिसके बाद वो लोग डैन पर जबरदस्ती कुछ एक्सपेरिमेंट करने लगते हैं और उसके हाथ में एक डिवाइस फिट कर देते हैं। इसके बाद डैन को बताया जाता है कि हम लोग आपको जंग में भेज रहे हैं जो कि फ्यूचर में जाकर लड़ना है, और हम आपको ये भी बता दें कि सात साल बाद आपकी डेथ हो जाएगी। तब तक के लिए आपको अपनी पूरी पावर उस जंग में लगानी होगी क्योंकि आप एक आर्मी सोल्जर रह चुके हो। तब डैन उनसे कहता है आप लोग कैसी बातें कर रहे हैं, मैं मरने वाला हूँ और आप लोग मुझे जंग पर भेज रहे हैं। जिसपे वो लोग कहते हैं ये हमारी मजबूरी है और आपको वहाँ जाना ही होगा, लेकिन आप कहीं भाग भी नहीं सकते क्योंकि आपके हाथ में जो डिवाइस फिट किया गया है उससे हम आपको लोकेट कर लेंगे चाहे आप कहीं भी हो, और ये फ्यूचर में भी हमें आपको लोकेट करने में हेल्प करेगा और इसी के हेल्प से आप सात दिन में अगर जिंदा बच गए तो वापस से प्रेजेंट में आ जाएंगे। जिसके बाद वो वहाँ से सीधा अपनी वाइफ के पास जाता है जो कि जंग से बचकर आए हुए लोगों से बातें कर रही थी क्योंकि वो एक थेरेपिस्ट होती है। फिर डैन अपनी वाइफ से मिलता है और उसे बताता है कि मुझे जंग लड़ने के लिए चूज किया गया है। ये बात सुनकर उसकी वाइफ काफी ज्यादा परेशान हो जाती है और उसे वहाँ जाने से मना करने लगती है। वो कहती है मैं आपको वहाँ जाने नहीं दे सकती हूँ। जिसपे डैन कहता है हमारी एक छोटी सी फैमिली है, मैं मरना नहीं चाहता हूँ, लेकिन और कोई रास्ता भी नहीं है, मैं कहीं भाग भी नहीं सकता हूँ क्योंकि वो लोग हमें लोकेट कर लेंगे। जिसपे उसकी वाइफ कहती है इसको निकालने का सिर्फ एक ही रास्ता है और वो है तुम्हारे फादर। जिसपे डैन कहता है मुझे अपने फादर की कोई भी हेल्प नहीं चाहिए, लेकिन डैन की वाइफ उसे समझाकर उसके फादर के पास भेज देती है। अब ना चाहते हुए भी उसको उसके फादर के पास जाना ही पड़ता है। एक्चुअली यहाँ पर मैं एक बात एक्सप्लेन कर दूं, जब डैन के फादर ने उसकी मदर को छोड़ दिया था तब से वो अपने फादर को पसंद नहीं करता है। और फिर हम देखते हैं कि डैन अपने फादर से बात कर रहा होता है। वो कहता है मुझे इस डिवाइस को अपने हाथ से निकालना है, जिसपे उसके फादर डैन से कहते हैं मुझे देखो मैं इसे आसानी से निकाल दूंगा। और तभी डैन पास्ट की बातें अपने फादर से पूछने लगता है कि जब आप हम सबको छोड़कर गए थे तो आपको हमारे बारे में जरा भी ख्याल नहीं आया, जिसे सुनकर उसके फादर को गुस्सा आ जाता है। लेकिन डैन भी कम जिद्दी नहीं था, वो इस डिवाइस को बिना निकाले ही वहाँ से चला जाता है। अब वो अपनी वाइफ के पास आता है और कहता है अब कोई ऑप्शन नहीं है, अब मुझे चूज कर ही लिया गया है तो मुझे वहाँ जाना ही होगा। जिसपे डैन की वाइफ बहुत सैड होकर कहती है जब आपने जाने का डिसाइड कर ही लिया है तो मैं आपको कैसे रोक सकती हूँ, अपना ख्याल रखना, लेकिन हमारी बेटी के बारे में कुछ नहीं कह सकती, वो आपको बहुत प्यार करती है। जिसके बाद डैन अपनी बेटी से मिलने जाता है और अपनी बेटी से कहता है मुझे अर्जेंट कुछ काम है और मुझे सात दिन के लिए कहीं बाहर जाना होगा, तुम मुझे मिस तो नहीं करोगी?
जिसपे डैन की बेटी फ्यूरी कहती है, पापा आप फ्यूचर में जंग लड़ने जा रहे हो ना, पर आप वापस मेरे पास आओगे ना? जिसपे डैन थोड़ा इमोशनल हो जाता है और अपनी बेटी से प्रॉमिस करता है कि मैं जरूर अपनी बेटी के पास वापस आऊंगा। जिसके बाद वो उसे गुड बाय कहकर रिसर्च सेंटर में चला जाता है। वहाँ आने के बाद उन्हें बताया जाता है कि फ्यूचर में जाकर उन्हें क्या-क्या करना होगा और डैन वहाँ बहुत सारे लोगों को भी देखता है जिन सबको जंग में जाने के लिए चूज किया गया था। वहीं पर डैन की दोस्ती एक डेटर नाम के आदमी से होती है जो डैन को बताता है कि क्या तुमने यहाँ पर एक बात नोटिस की है कि यहाँ पर जितने भी लोग हैं सबकी एज 40 प्लस है। तभी वहाँ पर बैठी एक लड़की काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछती है। वो कहती है कि अगर हमारे पास टाइम मशीन है तो हम उस टाइम में क्यों नहीं जाते जब से इस जंग की शुरुआत हुई थी, और हम जाकर उन लोगों को रोक सकते हैं जो हमारी दुनिया को नुकसान पहुंचाने वाले हैं। तभी वहाँ पर बैठा एक लड़का उसे बताता है हमारे पास जो टाइम मशीन है वो सिर्फ 30 साल बाद ही ले जा सकती है, उसका सिर्फ एक ही रास्ता है और हम उसे चेंज नहीं कर सकते वरना हम मुसीबत में पड़ जाएंगे। और ये सभी लोगों को ये भी बताता है कि फ्यूचर में जंग किससे हो रही है। वो बताता है कि फ्यूचर में जंग किसी इंसान से नहीं बल्कि एलियन से हो रही है और हम लोगों ने तो उन्हें कभी देखा भी नहीं है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सभी लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही होती है एलियन से फाइट करने की और उन्हें मारने का टारगेट पॉइंट भी बताया जाता है। दूसरी तरफ डैन और उसके दोस्त बात कर ही रहे होते हैं, तभी वहाँ पर रेड लाइट ऑन हो जाती है और अलार्म बजने लगती है। तभी वहाँ पर एलटी हर्ट आती है और उन सभी को बताती है कि अब टाइम आ गया है, हमें फ्यूचर में जाना होगा। वो ये भी बताती है कि वहाँ फ्यूचर की दुनिया में एक लैब है और वहाँ इन एलियंस को मारने का रिसर्च चल रहा है। फिर हम देखते हैं कि वन बाय वन करके बहुत सारे लोग आसमान की तरफ उठकर फ्यूचर में जा रहे थे, लेकिन तभी टाइम मशीन में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है जिसकी वजह से ये लोग आसमान में ही रुक जाते हैं। इन सभी को फ्यूचर की दुनिया में लैंड करना होता है, लेकिन सिस्टम में आई प्रॉब्लम की वजह से ये सारे लोग आसमान से गिरने लगते हैं। जिसके बाद हमें यहाँ पर वही सीन दिखाया जाता है जो मूवी की शुरुआत में दिखाया गया था, जहाँ पर डैन और उसके साथ कई लोग स्विमिंग पूल में गिरते हैं। जिसके बाद डैन पानी से बाहर निकलता है, लेकिन डैन के साथ कुछ ही लोग वहाँ जिंदा बच पाते हैं और बाकी जितने भी लोग होते हैं वो सभी मारे जाते हैं क्योंकि वो लोग इतनी हाइट से जो गिरे थे। अब इन्हीं बचे हुए लोगों को उन एलियन से लड़ना होगा। तभी वहाँ हमें एक लड़की को दिखाया जाता है और वो एक कर्नल होती है और इन सभी को उसकी कमांड्स को फॉलो करना होता है। वो डैन के साथ आए सभी लोगों से ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाती है और डैन को उन सभी का लीडर बना देती है। वो कहती है कि पास की एक बिल्डिंग में कुछ लोग फंसे हुए हैं, पहले जाकर उन लोगों को रेस्क्यू करके बचाना होगा। डैन और उसकी टीम वहाँ पहुँच जाती है, लेकिन वहाँ पर जितने भी लोग थे वो सभी लोग मारे जा चुके थे। उन्हें मारने वाला कोई और नहीं बल्कि एलियंस थे, क्योंकि वहाँ पर एलियन की एक हाफ डेड बॉडी पड़ी होती है। तभी डैन की टीम के एक मेंबर उस एलियन का एक बड़ा वाला नेल काटकर अपने गले में लॉकेट बना लेता है, जिसके बाद डैन कर्नल से कांटेक्ट करता है और उसे बताता है कि यहाँ पर सभी लोग मारे जा चुके हैं और कोई काम है तो हमें बताएं। जिसपे कर्नल कहती है आप सभी को वहाँ लैब नंबर 2 में जाना होगा और वहाँ से कुछ डेटा और एक ब्लू रंग के ट्यूब में टॉक्सिन रखे होंगे, उन्हें लाना होगा। और साथ ही उन्हें ये भी वार्न करती है कि आप लोगों के पास टाइम बहुत कम है, आपको जल्द से जल्द वहाँ से निकलने की कोशिश करनी होगी क्योंकि वहाँ पर एलियन को मारने के लिए एयर स्ट्राइक होने वाले हैं।
दूसरी तरफ हम देखते हैं कि डैन उस ट्यूब को लेकर वहाँ से निकल रहा होता है, तभी वहाँ पर एलियंस आकर उन सभी पर अटैक कर देते हैं। यहाँ पर एलियंस बहुत ही बड़े एक क्रिएचर टाइप के होते हैं, जिसमें से डैन की एक टीम मेंबर की डेथ हो जाती है और बाकी लोग एलियन को मारते हुए वहाँ से निकल जाते हैं। तभी वहाँ पर एयर स्ट्राइक भी होने लगती है, जिसकी वजह से डैन और उसके टीम के बचे हुए मेंबर भी इंजर्ड हो जाते हैं। फिर जब डैन की आंखें खुलती है तो वो अपने आप को एक कैंप के अंदर मौजूद पाता है, जहाँ पर उसके जख्मों का ट्रीटमेंट चल रहा होता है। डैन देखता है कि उसकी टीम में सिर्फ एक ही आदमी जिंदा बच पाया है और वो भी उसका दोस्त ही था। जिसके बाद वो दोनों वहाँ से बाहर आते हैं और वहाँ पर उसे टीम की एक और मेंबर मिलता है और वो इस फ्यूचर में तीन बार आ चुका था जंग लड़ने के लिए। डैन उसके पास जाता है और उसे बातें करने लगता है। डैन उसे पूछता है कि तुम फ्यूचर में इतनी बार क्यों आए हो, क्या तुम्हारी कोई फैमिली नहीं है या फिर तुम्हें अपनी जान खोने से डर नहीं लगता? जिसपे वो आदमी उसे कहता है मुझे कैंसर है और मैं जल्द ही मरने वाला हूँ, वो मौत से अच्छा है मैं ये जंग लड़कर ही मर जाऊँ। डैन उसकी बात सुनकर काफी इंस्पायर्ड हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं डैन और वो कर्नल जो कि डैन को ऑर्डर दे रही थी, वो उसे इस काम के लिए शाबाशी देती है और कहती है आप हमारे लिए वो ब्लू वाली टॉक्सिन भी लाए, इसलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जिसपे डैन कहता है मुझे तुम्हारी शक्ल कुछ जानी पहचानी सी लग रही है, तुम्हारा नाम क्या है? जिसपे वो फीमेल कर्नल उसे अपना नाम बताती है फ्यूरी फॉरेस्टर, और वो कहती है कि मैं डैन फॉरेस्टर की बेटी हूँ, यानी कि आपकी बेटी हूँ। ये बात सुनकर डैन काफी ज्यादा हैरान हो जाता है, यानी ये डैन की ही बेटी होती है जो कि फ्यूचर में आकर अब बड़ी हो चुकी थी और वो एक कर्नल बन चुकी थी। डैन अपनी बेटी से कहता है आई प्राउड ऑफ यू बेटा। तभी वो अपनी बेटी को प्यार करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन फ्यूरी उसे रोक देती है। यहाँ पर डैन कंफ्यूज हो जाता है कि मेरी बेटी मुझसे प्यार करती थी तो अब इसे क्या हो गया। फिर फ्यूरी उसे कहती है हमें अपने अगले मिशन पर ध्यान देना होगा, जिसपे डैन उससे पूछता है कि हमारा अगला मिशन क्या है मेरी बेटी कर्नल, जिसपे उसकी बेटी उसे कहती है हमें वहाँ पर जाना होगा जहाँ पर फीमेल एलियंस अंडे देती हैं और वहाँ पर से हम लोगों को एक फीमेल एलियंस को पकड़कर लाना होगा ताकि उस पे हम रिसर्च कर सके कि एलियन जीते कैसे हैं और उन्हें मारा कैसे जा सकता है। सीन चेंज होती है और हम देखते हैं कि डैन और उसकी बेटी एक हेलीकॉप्टर में बैठकर वहाँ से निकल जाते हैं और पहुँच जाते हैं उस जगह पर जहाँ पर फीमेल एलियन अंडे देती थी। वहाँ पर हेलीकॉप्टर में कर्नल डैन से कहती है मैं नीचे जाकर और लोगों की हेल्प करती हूँ। ये कहकर वो वहाँ से नीचे चली जाती है। अब ये सारे लोग फीमेल एलियन को एक केस में डालने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन उसकी काफी ज्यादा स्ट्रोंग होने की वजह से इन सब के लिए उन्हें हैंडल कर पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रहा था। दूसरी तरफ मेल एलियन को भी ये पता चल जाता है कि कोई फीमेल एलियन पर अटैक कर रहा है, इसलिए वहाँ पर काफी सारे एलियंस पहुँच जाते हैं। ये सबको आते देखकर डैन काफी ज्यादा परेशान हो जाता है कि कहीं उसकी बेटी को कुछ हो ना जाए और फिर वो उसकी हेल्प करने के लिए हेलीकॉप्टर से नीचे उतर जाता है। लेकिन तब तक उन लोगों ने फीमेल एलियन को पकड़ लिया था, लेकिन फिर भी वो लोग उसे केस में नहीं डाल पा रहे थे क्योंकि एलियन ने कर्नल को पकड़ रखा था। ये देखकर डैन उसको बचाने की कोशिश करता है और उसे वहाँ सभी लोगों की हेल्प से एक केस में बंद कर देता है और हेलीकॉप्टर के थ्रू उसे लैब भिजवा देता है।
लेकिन कर्नल और डैन हेलीकॉप्टर में आते कि उससे पहले वो एलियन वहां पर मौजूद हेलीकॉप्टर को तबाह कर देते हैं और डैन और कर्नल वहीं पर फंस जाते हैं। तभी वहां मौजूद एक आर्मी टैंक वैन में जाकर वो दोनों बैठ जाते हैं और कर्नल अपने पीछे आने वाले जितने भी एलियन थे उन सभी को टैंक वैन में लगी मशीन गन से सभी को मार देती है और अपना पीछा उनसे छुड़ा लेती है। फिर ये दोनों एक बीच पर पहुंच जाते हैं, जिसके बाद कर्नल टैंक वैन से एक प्लेयर गन निकालती है और उसे आसमान की तरफ फायर करती है। तभी वहां पर एक हेलीकॉप्टर आता है और उन दोनों को लैब में पहुंचा देते हैं जहां पर फीमेल एलियन को रखा गया था। वहां पहुंचकर वो एलियन के पास जाती है, जहां एलियन को चारों तरफ से मोटे-मोटे जंजीरों से बांधकर रखा गया था और उसे इंजेक्शन देकर बेहोश कर दिया गया था। कर्नल उसके पास जाती है और उसके बॉडी से ब्लड सैंपल लेती है और research करना शुरू करती है, जिसके बाद वो सभी को टेस्ट करने लगती है। फिर काफी ज्यादा मेहनत करने के बाद फाइनली वो उस टॉक्सिन को खोज ही लेती है जिससे वो सारे एलियन को मारा जा सकता था। अब वो डैन के पास जाती है और कहती है हमने वो टॉक्सिन बना लिया है, लेकिन हमारे पास इतना स्टॉक नहीं है कि मैं और भी ज्यादा टॉक्सिन बना सकूं, इसलिए आपको वापस से प्रेजेंट में जाना होगा और वहां से इस टॉक्सिन का कॉपी बनाना होगा, तभी सारे एलियन को मारा जा सकता है। जिसपे डैन अपनी बेटी से कहता है बेटा मैं तुम्हें इस खतरनाक एलियन के सामने छोड़कर नहीं जा सकता हूँ। जिसपे कर्नल कहती है मैं डैन फॉरेस्टर की बेटी हूँ, मैं इन एलियन से लड़ सकती हूँ। तभी डैन कहता है ठीक है मैं जाऊँगा और जल्द ही वापस आऊंगा। अभी ये लोग बात कर ही रहे थे कि वो फीमेल एलियन होश में आ जाती है और जोर जोर से शोर मचाने लगती है और दूसरी तरफ से वहाँ सिक्योरिटी वॉल के अलार्म भी बजने लगते हैं। तब इन लोगों को पता चलता है कि फीमेल एलियन को बचाने के लिए सारे मेल एलियन सिक्योरिटी वॉल को तोड़कर अंदर आ रहे हैं। जिसके बाद यहाँ पर हमें काफी ज्यादा एक्शन वाला सीन देखने को मिलता है और वो फीमेल एलियन को मेल एलियन वहाँ से छुड़ा कर ले जाता है और वो सभी लैब को तबाह करके बाहर निकल जाते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं डैन और उसकी बेटी कर्नल फ्यूरी को, जो कि वो टॉक्सिन लेकर वहां से निकलकर हेलीकॉप्टर के पास जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन तभी वहां पर एक एलियन ऊपर से डैन की बेटी पर अटैक कर देता है, जिसके कारण वो इंजर्ड हो जाती है। डैन अपनी बेटी के पास जाता है और कहता है बेटा मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा, जिसपे उसकी बेटी कर्नल कहती है डैड अब टाइम बहुत कम बचा है, सात दिन पूरा होने को है, आपको प्रेजेंट में जाना ही होगा और आने वाले फ्यूचर में इस खतरे से लड़ने के लिए आपको ये टॉक्सिन का कॉपी बनाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इतने में ही एक एलियन आता है और कर्नल को नीचे से खींचने लगता है। ये देखकर अपनी बेटी को बचाने के लिए डैन जंप मार देता है, लेकिन टाइम मशीन के सात दिन पूरे होने की वजह से वो सीधा प्रेजेंट में आ गिरता है। फिर जब उसे होश आता है तो वो काफी ज्यादा सैड होता है, क्योंकि उसको डर था कि वो एलियंस उसकी बेटी को कहीं मार ना दे और वो वहाँ पर अपने साथ दो टीम्स को भी देखता है। तब वो एलटी हार्ट से कहता है, एलटी हार्ट जिसे हमने शुरू में देखा था जो टीवी के अंदर थी, डैन उसे कहता है कि हमें इस टॉक्सिन को जल्द से जल्द कॉपी बनाकर फ्यूचर में जाना होगा। तभी एलटी हार्ट कहती है कि अब हम फ्यूचर में नहीं जा सकते हैं क्योंकि हमारी टाइम मशीन अब खराब हो चुकी है। ये बात सुनकर डैन काफी ज्यादा परेशान हो जाता है। फिर वो वहाँ से निकलकर सीधा अपने घर आ जाता है। डैन को देखकर उसकी वाइफ और बेटी बहुत ही ज्यादा खुश होती है और वो अपनी बेटी को गले से लगा लेता है और बहुत प्यार करता है। जिसके बाद वो अपनी वाइफ से मिलता है और अपनी बेटी के बारे में सारी बात बताता है कि कैसे हमारी बेटी फ्यूचर में दुनिया को बचाने के लिए बहुत ही अच्छा काम कर रही है और हमारी बेटी ने ही वो टॉक्सिन बनाया है जो फ्यूचर में एलियंस को मार सकेगा। नेक्स्ट सीन में हम डैन को देखते हैं। वो अपने एक टीम से मिलता है जिसे कैंसर था, क्योंकि उसके पास एलियन का नेल होता है जिसे उसने अपने गले में लॉकेट बनाकर लटका रखा था। वो नेल लेकर सीधा डेटर के पास जाता है और उसे डेटर से चेक करने को कहता है। डेटर चेक करने के बाद बताता है कि इसमें वोल्केनो का लावा की एसेस है, यानी कि राख है, लेकिन ये वो सब जानने के लिए काफी नहीं है कि एलियंस ने फर्स्ट टाइम कहाँ अटैक किया था और ये आए कहाँ से थे। तभी डैन उन सबसे कहता है कि मेरे क्लास में एक स्टूडेंट था जो कि हमेशा वोल्केनो के बारे में पूछता रहता था और नेट पर रिसर्च भी करता रहता था, क्या पता ये लड़का हमारी कोई मदद कर दे। अब ये लोग उस स्टूडेंट के पास जाते हैं। वो स्टूडेंट उन्हें बताता है कि जहाँ पर वोल्केनो ब्लास्ट हुआ था और वहाँ लावा निकला था, उसके कई साल बाद वहाँ पर बर्फ गिरना शुरू हो गई थी और इतनी ज्यादा बर्फ गिरी कि वो लावा और उसकी एसेस यानी कि राख बर्फ के नीचे दब गई और हो सकता है कि वो एलियंस भी वहीं कहीं हो जो कि वो बर्फ के नीचे रह रहे हो। लेकिन फ्यूचर में सूरज की गर्मी और ग्लोबल वार्मिंग के चलते वो बर्फ पिघलना शुरू हुई होगी, जिस वजह से एलियंस भी बाहर आ गए होंगे और इंसानों पर अटैक करना शुरू कर दिया होगा। और वो स्टूडेंट उन लोगों को लोकेशन भी बता देता है जहां एलियन हो सकते थे और वो जगह थी रशिया। अब डैन अपनी टीम के साथ स्पेशल फोर्स के पास जाता है और कहता है कि हमें रसिया जाना होगा जहां पर वो एलियंस अभी रह रहे हैं ताकि उसे हम वहीं खत्म कर सके। जिसपे उसके हेड उसे कहते हैं ऐसा हरगिज नहीं हो सकता, हम तुम्हें रसिया जाने की परमिशन नहीं दे सकते हैं क्योंकि रसिया से हमारी नहीं बनती, मैं तुम्हें कोई भी एक्सपेरिमेंट करने वहाँ नहीं भेज सकता हूँ। जिसके बाद डैन तो पहले ही होपलेस हो जाता है, लेकिन बाद में उसे याद आता है अपने फादर की कि उन्हें भी तो प्लेन उड़ाने का काफी ज्यादा शौक है और उसके पास एक प्लेन भी तो है। तभी डैन अपने फादर के पास जाता है और बताता है कि आपकी ग्रैंड डॉटर फ्यूचर में एक कर्नल बन चुकी है और फ्यूचर में बहुत अच्छा काम भी कर रही है, लेकिन अब उसकी जान खतरे में है क्योंकि एलियन उसे अपने साथ ले गए। अगर हम लोग अभी एलियन को मार दे तो फ्यूचर में हमारी बेटी बच सकती है और उस पे आया हुआ खतरा भी टल सकता है। अब क्योंकि डैन के फादर अपनी ग्रैंड डॉटर से काफी ज्यादा प्यार करते थे, इसलिए वो इस बात से एग्री हो जाते हैं और वो वहाँ जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। और उनके टीम में एलटी हार्ट भी आ जाती है जिसने टॉक्सिन की काफी सारी कॉपीज बना ली थी। अब वो लोग प्लेन में बैठकर रसिया में एंटर करते हैं। फिर वो लोग उस लोकेशन पर जाते हैं जहाँ पर उस बच्चे ने उन्हें भेजा था। वो लोग वहाँ पर देखते हैं कि वहाँ एक बहुत ही बड़ा गड्ढा बना हुआ है और वो पूरी तरह से बर्फ से ढका था।
वो लोग उस जगह में डायनामाइट लगाकर उसे ब्लास्ट कर देते हैं, जिसके कारण वहाँ एक केव यानी कि गुफा टाइप की बन जाती है। डैन के फादर और डैन के दोस्त बाहर ही रुकते हैं और डैन और उसके साथ कुछ और लोग अंदर जाकर देखते हैं कि वो लोग कहाँ रह रहे हैं। तभी उन लोगों को बर्फ में दबी हुई एक शिप दिखाई देती है। वो लोग उस शिप के एक साइड को काटकर उसके अंदर एंटर करते हैं। तभी उन लोगों को वहाँ बहुत सारे एलियंस मिलते हैं। वो सभी एलियंस चैम्बर में सो रहे थे। यही एलियंस कई सालों बाद इंसानों पर अटैक करने वाले थे। डैन कहता है, हमारे पास फ्यूरी की बनाई हुई टॉक्सिन है, उसे हम यूज करके देखते हैं। जिसके बाद सभी लोग एक एक टॉक्सिन इंजेक्शन लेकर एलियंस को दे देते हैं, जिसके बाद वो एलियंस शोर मचाना शुरू कर देते हैं और वो चैम्बर को फाड़कर बाहर आकर जलकर मर जाते हैं। ये देखकर डैन और उसकी टीम बहुत ही ज्यादा खुश होती है, लेकिन वहाँ और भी सारे एलियंस मौजूद थे जो शोर की आवाज सुनकर वो सभी एलियंस जाग चुके थे, जिसके बाद वो सभी चैम्बर से बाहर आकर उन सभी पर अटैक कर देते हैं। तभी डैन के टीम मेंबर में से एक आदमी उनसे कहता है कि अब इन्हें मारने का सिर्फ एक ही तरीका है, मुझे वो बॉम्ब दो, अगर ये लोग बाहर आए तो मैं इसे ब्लास्ट कर दूंगा। जिस पर डैन उसे ऐसा करने से मना करता है, लेकिन वो नहीं मानता और कहता है कि जल्द से जल्द बाहर जाओ, हमारे पास कोई और रास्ता भी तो नहीं है, ये पूरी की पूरी शिप को ब्लास्ट करनी होगी। तब डैन वहाँ से बाहर निकल जाता है, जिसके बाद उसकी टीम ने पूरे शिप को ब्लास्ट कर दिया था, जिसमें सारे एलियंस के साथ साथ उसकी टीम भी मारी जाती है। दूसरी तरफ डैन अपने फादर और अपने दोस्त को ढूंढने की कोशिश करता है। तभी उसके फादर आते हैं और उसे बताते हैं कि एक बड़ी सी एलियन यहाँ से बचकर भाग गई है। डैन अपने फादर को बताता है कि वो बड़ी सी एलियन जरूर फीमेल एलियन होगी, जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल होती है। डैन उसके फुट स्टेप का पीछा करते हुए उसे ढूंढने निकल जाता है, लेकिन वो एलियन भी उन्हें देख लेती है, जिसके बाद वो उन पर अटैक करने के लिए उनकी तरफ आने लगती है। लेकिन डैन के फादर अपना एक स्टैचू बनाकर वहाँ पर रख देते हैं और वो एलियन उस स्टैचू पर आकर अटैक कर देती है, लेकिन उसे वहाँ पर कुछ भी नहीं मिलता। तभी डैन के फादर मौके का फायदा उठाते हुए फीमेल एलियन पर पट से हेडशॉट मारना शुरू कर देते हैं, लेकिन एलियन को इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। ये देखकर डैन को अपनी बेटी की बनाई हुई टॉक्सिन का याद आता है। वो उसे निकालकर उसके हाथ पर लगा देता है, जिसके कारण उसका हाथ जलने लगता है, लेकिन एलियन ये देखकर अपना हाथ काटकर फेंक देती है। दूसरी तरफ डैन के फादर डैन को बचाने के लिए अपने हाथ को काटकर एलियन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं, जिसके बाद एलियन उसके फादर पर अटैक करने ही वाली होती है। इतने में ही डैन अपने फादर को बचाते हुए दूसरे एलियन के नेल से उस पर अटैक कर देता है और उसके फादर के एक कुल्हाड़ी को लेकर उसकी आंखों पर दे मारता है, जिससे वो एलियन बहुत ही ज्यादा शोर मचाने लगती है। फिर डैन अपने पॉकेट से एक और टॉक्सिन निकालकर उसके मुंह में डाल देता है, जिसके कारण वो वहीं जलकर नीचे गिर जाती है और वो मर जाती है। यहाँ पर डैन को रियलाइज होता है कि उसके फादर उससे कितना ज्यादा प्यार करते हैं और अब ये लोग सेफली अपने घर पहुंच जाते हैं।